Good morning everyone. आपकी स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीर है ये एक फारसी पर्शियन पोएट है, सादी शिराजी। उनका कहना है हैव पेशेंस, धैर्य रखें। All things are difficult before they become easy. खास करके जब हम कोई नई चीज़ की शुरुआत करते हैं तो हमें बहुत ही डिफ़िकल्टी फेस होती है और ज़्यादातर टाइम पर तो ऐसा ही होता है, हमारा दिमाग कहता है कि ये चीज़ मुझे नहीं करनी है, this is something new, I don't like change, etcetera etcetera. और उस टाइम पर हम मायूस भी हो जाते हैं, गुस्सा भी आता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। पता है क्यों? क्योंकि हमारे अंदर धैर्य नहीं है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि जहां पर हम हैं वो बेस्ट है, बट टू बी ऑनेस्ट आगे बढ़ते रहने में ही मज़ा है। और जब भी आप कोई नई चीज़ करें और जब भी आपको डिफ़िकल्टी फेस हो तो याद रखिए सादी का ये चेहरा, याद कीजिए इस कोट को कि अभी मुझे फ़िलहाल थोड़ा धैर्य रखना है, मैं नई चीज़ सीख रहा हूँ, इसलिए मुझे डिफ़िकल्टी फेस हो रही है, लेकिन अगर इस चीज़ को मैं कंटिन्यू रखूँगा तो थोड़े टाइम के अंदर ये चीज़ मेरे लिए बहुत ही ईजी, बहुत ही नॉर्मल बन जाएगी। आज 30 July 2021 है। डियर फ्रेंड्स, यूट्यूब में एक नए फीचर की शुरुआत हो चुकी है। I am sure आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो किसी भी exam की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं। आप या तो जॉब, बिजनेस, किसी प्रोफेशन में हैं और कभी ना कभी आपको ये भी ख्याल आया होगा कि क्या कुछ ऐसा हो सकता है कि मैं study iq को सपोर्ट कर सकूं। तो ये एक नया फीचर है। अगर आप study iq को एक प्रकार से सपोर्ट करना चाहते हैं then you can hit this join button. जब आप इस ज्वाइन बटन को हिट करेंगे, मीन्स क्लिक करेंगे इसके ऊपर, तो it will take you through this page. तो आप 159 रुपीज़ का एक प्रकार से सपोर्ट जो है वो दे सकते हैं और आपको कुछ लॉयल्टी बैजेस मिलेंगे कि जब भी आप कोई कमेंट करेंगे तो आपके कमेंट के पास जो है वो इस प्रकार का बैज होगा that will indicate कि you have supported this platform. इसके साथ यहाँ पर एक दूसरा फीचर भी है सुपर thanks का, तो इसको भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। आज हमारे टेबल के ऊपर तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं और I would like to start with a very important article. आपकी स्क्रीन के ऊपर जो ये तस्वीर है इसको ऑब्जर्व कीजिए। इस प्रकार के घर क्या आपको भारत में देखने को मिलते हैं? The answer is no. देखते ही पता चल गया होगा कि ये किसी हम एक डेवलप्ड देश की बात कर रहे हैं। I am sure आपने बहुत सारे हिंदी फिल्मों में, हिंदी गानों में और दूसरे फिल्मों में या फिर वीडियोस में आपने यूरोप के बहुत सारे अलग अलग लोकेशंस को देखा होगा, बहुत ही खूबसूरत जगह है, राइट। इट इज़ वेरी, कुछ जगहें तो ऐसी हैं दे आर आउटस्टैंडिंग, आपको लगे कि ऐसी जगह इस पृथ्वी के ऊपर हैं और मीन्स uh, कब हम वहाँ पर जाएंगे। They are so romantic, so beautiful places. Europe की मैं जब भी बात करता हूँ तब uh, कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे दिमाग में पॉपअप होती हैं। फॉर एग्जांपल कि यूरोप एक, uh, एक वेल्थी कॉन्टिनेंट है। यहाँ पर ज़्यादातर देश जो हैं वो डेवलप्ड देश हैं, मोस्ट ऑफ द देश जो हैं वो डेवलप्ड हैं। और ऐसे देश में आपको इस प्रकार के जो फोटोज़ या फिर वीडियोज़ देखने को मिलते हैं तो विश्वास नहीं होता, क्योंकि जनरली ऐसी चीज़ें जो हैं वो तो हमें सिर्फ एशिया और अफ्रीका, ख़ास करके एशिया में बहुत सारी जगहों पर ये इस प्रकार के बाढ़ और बाढ़ की वजह से तबाही जो है वो हमें देखने को मिलती है। लेकिन यूरोप में ऐसा होना, this is this is something that is you know very very new. बहुत ही बहुत ही चौंकाने वाली बात है कि यूरोप में इतना बड़ा बाढ़ आ गया, क्योंकि ये दुनिया के कुछ वर्ल्ड के you know वेल्थीएस्ट देशों की हम बात कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी भी बहुत ही एडवांस्ड देश हैं। इनके पास तो अर्ली वार्निंग सिस्टम और ये सारी ये सारी चीज़ें होने के बावजूद भी वहाँ पर बाढ़ आया और कितने सारे लोगों की जान चली गई, कितनी सारी प्रॉपर्टी जो है वो डिस्ट्रॉय हो गई। ऐसा इसलिए भी हुआ है क्योंकि सभी जगह पर, हर जगह पर अभी तक जो बड़ी बड़ी नदियां हैं उसके ऊपर ही फोकस किया गया है। छोटी छोटी नदियों को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस यूरोपियन देशों में भी नहीं मिला और हमारे देश की तो बात ही छोड़ दीजिए आप, हमारे देश में बड़ी नदियों को भी इतना इंपॉर्टेंस हम नहीं देते हैं, छोटी नदियों की तो क्या बात करें। जर्मनी और बेल्जियम में 24 आवर्स में उतनी बारिश हुई जो एक महीने में बारिश होती है, उतनी क्वांटिटी 24 आवर्स में। अब इसका जियोग्राफिकल रीजन क्या हो सकता है, सोचिए इसके बारे में कि कुछ तो होगा, कुछ तो जियोग्राफिकल रीजन होगा इसके पीछे कि एक दो देशों में या फिर एक लोकेशन के ऊपर एक महीने में जितनी बारिश होती है वो 24 आवर्स में होगी, और अगर इतनी क्वांटिटी में कहीं पर बारिश होती है तो दुनिया का कोई भी ऐसा देश नहीं है जो इस प्रकार की महामारी या फिर you know इस प्रकार की एक प्रकार से आप you know disaster से फाइट करने के लिए कोई भी इतना डिज़ास्टर प्रिपेयर्ड नहीं होता है कोई भी देश। और यहाँ पर जर्मनी और बेल्जियम में बाढ़ आई और इसकी वजह से दूसरे देश जैसे कि नेदरलैंड्स, एक लक्समबर्ग है, स्विट्ज़रलैंड है, तो यहाँ पर भी नदियाँ जो हैं वो फुल हो गई और वहाँ पर भी बाढ़ जैसी सिचुएशन आई, वहाँ पर भी काफ़ी नुकसान हुआ है। कहते हैं कि यूरोप में ये जो बाढ़ आई है ये इस पिछले लगभग सौ सालों में इतना ज़्यादा रेनफॉल जो है वो यूरोप में नहीं हुआ है। कुछ साइंटिस्ट्स का कहना यह है कि यूरोप में 50 साल में एक बार, एवरी 50 इयर्स you know यहाँ पर इतनी ज़्यादा बारिश जो है वो कुछ इलाकों में होती है, लेकिन या फिर होती थी, सॉरी, पचास सालों पचास साल के पीरियड में एवरेज पचास साल में एक बार आपको इतनी ज़्यादा बारिश देखने को मिलती थी। अब ये जो आंकड़ा है ये 25 इयर्स हो चुका है कि पहले 100 सालों में दो बार, अब 100 सालों में चार बार इस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को यूरोपियन कॉन्टिनेंट में देखने को मिलती हैं। On your screen you can see Europe. Important या फिर बड़े बड़े कुछ देशों की बात करें तो you have Germany, France, UK, फिर ये सारे देश हैं, Norway, Sweden, Finland. And remember मैं यूरोपियन यूनियन की बात नहीं कर रहा हूँ, I am talking about continent, geography की बात कर रहे हैं। थोड़ा जूम करके देख लेते हैं कि किन किन देशों की हम आज बात कर रहे हैं। तो as you can see this is Germany here, right, ये रहा बेल्जियम, ये छोटा सा ग्रीन डॉट जो आपको नजर आ रहा है this is Luxembourg, then this is Netherlands और ये रहा स्विट्जरलैंड। तो ये चार देशों की बात कर रहे हैं जहाँ पर बाढ़ आई है। एक इम्पोर्टेंट रिवर है यहाँ पर देख सकते हैं, this is called Danube. तो ये डेन्यूब रिवर में बाढ़ आया। फिर राइन रिवर है, इसको याद रखिएगा क्योंकि ये राइन रिवर जो है वो यू कैन सी हियर, इसका माउथ जो है वो नेदरलैंड्स इस जगह पर पड़ता है और ये जर्मनी से और दूसरे देशों से स्टार्ट होती है, बट स्विट्ज़रलैंड में भी है, लेकिन it passes through Germany and then it enters into Netherlands. Okay, तो ये हो गई थोड़ी जियोग्राफी की बातें। एक और नदी है, मैं चाहता हूं कि आप इसका नाम रखें, याद रखें। ये छोटी सी नदी है, इसका मेंशन इस आर्टिकल भी में आर्टिकल में भी नहीं है। शायद आप एक कॉन्टिनेंट का मैप देखेंगे तो आपको ये देखने को ना मिले। इसके बारे में थोड़ा रिसर्च कर लीजिएगा। ये चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, म्यूज नाम की एक रिवर है यूरोप की, इसके बारे में कुछ जियोग्राफिकल डिटेल्स जो है वो मुझे बताइए। और दूसरा भी एक प्रश्न आपको, this is question number one, question number two आपके लिए है, ये जो डैन्यूब रिवर अभी हमने देखी तो ये कितने देशों से पास होती है, और राइन रिवर के बारे में भी आपको सेम क्वेश्चन है कि राइन रिवर कितने देशों से पास होती है। मेक श्योर कि आप इसके ऊपर रिसर्च ज़रूर करें, इजीली आपको Prelims में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। ओके, तो take it very seriously. Okay, now ये चीज़ें जो हुई, कुछ साइंटिस्ट जो हैं वो यूके की एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ रेडिंग। अब यूनिवर्सिटी ऑफ रेडिंग के कुछ साइंटिस्ट जो हैं वो काफ़ी खुश थे क्योंकि ये जो चीज़ होने वाली थी, ये डिज़ास्टर आने वाला था, इतनी ज़्यादा बारिश होने वाली थी, उसको उन्होंने पहले ही प्रेडिक्ट कर लिया था। और उन्होंने पहले ही ये जो यूरोप में एक अर्ली वार्निंग सिस्टम है तो ये सारा डेटा जो है वो प्रोवाइड कर दिया गया था। तो उनको लगा कि क्योंकि हमने बहुत ही जल्दी एक डेढ़ हफ्ते पहले एक वार्निंग दे दी है तो किसी भी प्रकार का इतना कोई ख़ास नुकसान नहीं होगा। लेकिन वो गलत साबित हुए। इतनी एडवांस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर इतनी एडवांस्ड अर्ली वार्निंग सिस्टम और एडवांस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर होने के बावजूद भी जर्मनी और बेल्जियम जैसे देशों के अंदर टोटल 214 लोगों की मृत्यु हुई। बहुत सारे लोग आज भी लापता हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि ऐसी खबरें तो हमें एशिया में पढ़ने को मिलती हैं, ऐसी खबरें हमें यूरोप में पढ़ने को मिल रही हैं। This is very shocking. एक ऐसा देश है जिससे दुनिया के बाकी देश जो हैं वो सीख सकते हैं, दैट इज़ नेदरलैंड्स. नेदरलैंड्स जो है ये एक ऐसा देश है, मैंने प्रश्न जो पूछा था आपको, मैंने कहा था कि I will explain you this article, तो this is the article. Netherlands एक ऐसा देश है जिसके पास सदियों का अनुभव है कैसे फ्लड्स के साथ डील करें और कैसे कैजुअल्टीज़ को हम अवॉइड करें। नेदरलैंड कैसे ये सारी चीज़ें करता है, एडवांस फ्लड मैनेजमेंट सिस्टम है, अच्छी प्रिपरेशन करता है, ड्रिलिंग होती है वहाँ पर, ड्रिलिंग यानी कि प्रैक्टिस की जाती है, और ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो भी काफ़ी लोडेड और काफ़ी अच्छी है। अब जियोग्राफिकल रीजंस की बात करें तो एक्सपर्ट्स का कहना यह है, और कल या फिर परसों हमने इसके बारे में बात की थी, मैंने ये स्टेटमेंट आपको बताया था, तब मैंने इसको ध्यान में रखते हुए नहीं, एक जनरल जो फिनोमिना है उसके बारे में या फिर एक जनरल जो साइंटिफिक चीज़ है वो हमने डिस्कस की थी कि क्योंकि टेम्परेचर बढ़ रहा है इसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड हम एमिट कर रहे हैं, इसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ रहा है, और टेम्परेचर बढ़ रहा है इसकी वजह से हवाएं जो है वो गर्म हो रही है, और गर्म हवा जो होती है उसकी मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा होती है, और ज़्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी की वजह से ज़्यादा बारिश भी होती है, और ज़्यादा बारिश की वजह से फ्लडिंग सिस्टम हमें देखने को ये बाढ़ आ जाती है। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है, जियोग्राफी के साथ जुड़ी हुई बात है कि नॉर्थ पोल्स, नॉर्थ पोल और साउथ पोल्स जो पोल्स हैं, अब पोल्स में टेम्परेचर जो है जब बढ़ जाता है तो ऐसा होता है, टेम्परेचर जब पोल्स का बढ़ जाता है तो जो स्टॉर्म्स होते हैं उसकी स्पीड कम हो जाती है। एंड I am sure आपको बेसिक जो जियोग्राफी की नॉलेज है वो पता होगी, तो I am not going into the details के जो गर्म हवाएँ हैं वो ऊपर उठती हैं, फिर वो इस तरफ आगे बढ़ती हैं, फिर ठंडी हवाएँ जो हैं वो रिप्लेस कर लेती हैं और फिर ये साइकिल जो है वो चलती रहती हैं, राइट। लेकिन जब पोल पोल्स जो हैं ये गर्म, इसका टेम्परेचर जब बढ़ जाता है तो ये जो एक साइकिल है हवाओं की वो थोड़ी स्लो हो जाती है और इसके स्लो होने की वजह से क्या होता है कि ये ज़्यादा पानी जिस हवा ने कैप्चर किया है ये धीरे धीरे आपके कॉन्टिनेंट के ऊपर, पहले लेट्स से कि ये जो फटाफट निकल जाती थी, अब बहुत ही धीरे धीरे आपके कॉन्टिनेंट के ऊपर से ये हवाएँ पास हो रही हैं और बारिश जो है वो एक लंबे टाइम पर, ज़्यादा बारिश जो है वो एक लंबे स्पेल में आपके आपके जियोग्राफिकल लोकेशन पर होगी। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फिनोमिना हो रहा है, slow moving storm and surplus moisture. ये सरप्लस मॉइस्चर वाला पॉइंट मैंने आपको समझाया और नाउ दिस वन कि स्लो मूविंग स्टॉर्म। तो ये दो चीज़ों की वजह से जब भी हम ये केरला में ऐसा हुआ था 2018 में कि वहाँ पर जब बाढ़ आया था केरला में तो उसके पीछे इस प्रकार की ही एक चीज़ रिस्पॉन्सिबल थी। और ये भी कहते हैं कि ये टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो जेट स्ट्रीम, आपने जियोग्राफी की बेसिक किताबों में, when I say basic I am talking about NCERTs में जेट स्ट्रीम के बारे में पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो आपने शायद तैयारी की शुरुआत अभी की होगी, तो डोंट वरी, आप इसको पढ़ लेंगे। एनसीईआरटीज़ में काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन भी किया है कि जेट स्ट्रीम्स जो हैं वो क्या होती हैं। तो ये जो तेज़ चलने वाली जो एक प्रकार की हवाएं हैं, एक हाइट के ऊपर ये हवाएं जो हैं काफ़ी स्पीड में ट्रैवल करती हैं, ये टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ये कम होने लगी है, इसकी स्पीड कम होने लगी है और स्पीड कम होने की वजह से ये सिचुएशन, ये सरप्लस मॉइस्चर वाली हवाएं जो हैं वो ज़्यादा स्टॉर्म, स्लो मूविंग स्टॉर्म जो है उसकी वजह से ज़्यादा बारिश हो रही है। Okay, enough about this geographical thing. अब बात करते हैं नेदरलैंड्स के बारे में। Several have asked, what did the Netherlands do right in dealing with floods and what did the others do wrong? Germany के पास भी flood warn, advance flood warning system है, दूसरे देशों के पास भी है, लेकिन जो नेदरलैंड्स हैं, नेदरलैंड्स के लोगों की एक अलग ही थिंकिंग है। वो you know उन्होंने जो कन्वेंशनल वेज हैं, जो नॉर्मल जो हम तरीके हैं, जैसे कि डैम बनाना, वॉल्स क्रिएट करना, गेट्स बनाना, ये सारी चीज़ें तो वो कर ही रहा है। इससे आगे एक स्टेप आगे गया, वो नेचर के साथ रहना सीख रहा है। नेदरलैंड्स का जो मंत्रा है वो है live with water, build with nature and make room for the river. उन्होंने कुछ नदियां जो हैं उनकी जो डेप्थ होती है उसको ज़्यादा इंक्रीज़ किया, उसकी जो विड्थ होती है उसको ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया है, रिवर बेड को डीप किया और कुछ अल्टरनेट चैनल्स भी क्रिएट किए कि एक्सेस अगर पानी आ जाता है तो वो पानी जो है वो जो मेन नदी है तो कुछ ऐसी ब्रांचेस भी क्रिएट कर दी कि अगर ज़्यादा पानी आएगा तो वो पानी जो है वो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। 1993 और 1995 में जब वहाँ पर you know दो मेजर फ्लड्स आए तो फिर उसके बाद नीदरलैंड्स ने इसकी शुरुआत कर दी। उन्होंने रिवर बैंक्स को वाइडन और जो नदी के इर्द गिर्द का एरिया है उसको रीशेप करने की शुरुआत कर दी। ये चीज़ भारत में हमें सीखने की आवश्यकता है। हमारे यहाँ पर तो बहुत सारी जगह ऐसी हैं कि नदियों के डायरेक्ट यहाँ पर नदी है और बस वहाँ से ही घर जो है उसकी स्टार्टिंग होती है, और जैसे ही थोड़ी बाढ़ या फिर ऐसी कोई चीज़ आ जाती है तो पूरे ये सारे जो घर हैं वो बर्बाद हो जाते हैं। ज़्यादातर यहाँ पर गरीब लोग रहते हैं और हर कोई देखता है उस चीज़ को, एवरीवन नोज, आपके कलेक्टर्स को पता है, आपके सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस को उस बारे में पता है, आपके एम एल एज़ को पता होता है, आपके एम पीज़ को पता होता है, हर किसी को पता है, लेकिन मीडिया वालों को पता है। लेकिन जब बाढ़ आती है उसके बाद ही इन सारी जगहों को अटेंशन मिलता है, तब तक हम सब इस चीज़ को इग्नोर करते हैं। This is lack of awareness, right. Netherlands में ये अवेयरनेस बहुत ही ज़्यादा है कि वहाँ पर एक you know एक एरिया को छोड़कर फिर वहाँ पर घर और फैक्ट्रीज और सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर क्या है कि नदियों के डायरेक्ट किनारे पर हम सारी चीज़ों, हाँ, सारी चीज़ें जो हैं वो हमने क्रिएट की हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी किया है कि जो एक्स्ट्रा पानी है वो आ, कुछ बड़े बड़े play grounds, I am not talking about stadium की बात नहीं हो रही है, जो ओपन प्ले ग्राउंड्स हैं, जो मैदान होते हैं, एग्रीकल्चर की फील्ड है, वहाँ तक पानी जो है वो पहुँच जाता है। तो पानी को काफ़ी डिस्ट्रीब्यूट जो है पानी हो जाता है, और जब मेन नदी में पानी थोड़ा कम हो जाता है ऑटोमेटिकली फिर वापस ये जो एक्स्ट्रा पानी है वो फिर मेन नदी में छोड़ा जाता है। तो इस प्रकार से उन्होंने पूरा पानी का जो मैनेजमेंट है वो किया। और लेटेस्ट ये जो अभी फाइंडिंग हो रही है, मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ने के बाद मैं आपके साथ ये बात कर रहा हूँ, तो ये बात आई थी सामने के नीदरलैंड्स ने ये जो अभी किया तो उसमें मेन नदी जो है उसमें एक मीटर पानी कम था। जस्ट मैं one metre is big thing, it's not a small thing. एक मीटर पानी कम चल रहा था क्योंकि इतना पानी नीदरलैंड्स ने काफ़ी अच्छी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। वहाँ पर जैसे मैंने बताया ड्रिल्स की जाती है, ड्रिल्स यानी कि एक प्रैक्टिस की जाती है कि अगर बाढ़ जैसी सिचुएशन आए तो हम क्या करेंगे, और इक्विपमेंट्स और ये सारी चीज़ें तो उनके पास है ही। तो this are the things that we can learn from Netherlands. और सिर्फ हम नहीं, दुनिया के बहुत सारे देश जो हैं वो नीदरलैंड से ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर देखिए, and then we'll wrap up this topic.
वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने ऐसा नहीं कहा कि देखिए नीदरलैंड्स ने कैसे बाढ़ को चैलेंज किया और बाढ़ को पानी को डिस्ट्रीब्यूट हमने कर दिया, हमारे यहाँ पर किसी की भी जान नहीं गई, यहाँ प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ लेकिन जान का नुकसान नहीं हुआ है, तो ये हमारे लिए अचीवमेंट है। नो, नीदरलैंड के प्राइम मिनिस्टर का कहना यह है कि हमें इसको कॉन्शियसली समझने की कोशिश करनी चाहिए और हमें इटरनली इसको लेकर चौकन्ना रहना चाहिए। और अभी तो जान का नुकसान नहीं हुआ, ये डिज़ास्टर तो डेफिनेटली हुआ है और हमें ये देखते हमें सोचना होगा कि और क्या-क्या नए तरीके जो हैं वो हम निकाल सकते हैं जिससे हम नेचर के साथ आराम से जी सकें। Just imagine the spirit of this country कि पानी को लेकर इनके, इनका, इनका जो व्यू पॉइंट है मुझे बहुत ही पसंद आया। आई डोंट थिंक सो मैंने इतना अच्छा व्यू पॉइंट आज तक कभी भी इस टॉपिक को लेकर पढ़ा हो कि प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि ये चलो ठीक है, लोगों की जान नहीं गई लेकिन हमें खुश होने की ज़रूरत नहीं है, हमें ये कंटिन्यूसली रिसर्च या फिर सोचते रहने की ज़रूरत है कि और अच्छा हम क्या कर सकते हैं। आज के लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook. Lecture खत्म नहीं हुआ, we have two more articles to go. Loss of face, ये एक बहुत ही दुखद चीज़ आपको आज पढ़ने को मिलेगी। हम जब कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं तो हमारे अंदर एक you know कॉन्फिडेंस, हमें एक गर्व महसूस होता है। कई लोगों का, पहले तो मैं ये बता दूं, कई लोग ये कहते हैं कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो चोरी किया गया है और हमने बहुत सारे, जिनको कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में इतनी नॉलेज नहीं होती है वही लोग ऐसे स्टेटमेंट्स देते हैं कि हमने यहाँ से वो उठाया, हमने वहाँ से वो चोरी किया एक्सेट्रा। तो मोटर कार की शुरुआत भी हमारे देश में नहीं हुई थी और इलेक्ट्रिक बल्ब्स जो हैं वो भी हम किसी और ने, किसी और देश के साइंटिस्ट ने इसको खोजा था। फिर ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप ये सारी चीज़ों को भी यूज़ क्यों कर रहे हैं? दूसरी चीज़, कोई भी चीज़ अगर कहीं पर अगर सत्य की शोध हुई कहीं पर, राइट, अगर कोई नई चीज़ किसी को मिली है, फॉर एग्जांपल नेशनलिज्म, लिबर्टी, ये सारी चीज़ें जो फ्रेंच रेवोल्यूशन में आई, तो वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर अपनाई, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। भारत का योग जो है वो आज दुनिया भर, दुनिया पूरी अपना रही है, तो क्या वो हम, वो दुनिया के लोग ऐसा सोचेंगे कि हम इसको चोरी कर रहे हैं? नो। आइडियाज़ जो हैं वो कहीं पर भी पैदा हों, डजेंट मैटर। अगर ह्यूमैनिटी को इम्प्रूव कर रहे हैं, अगर लोगों के जीवन को वो और ज़्यादा बेटर बना रहे हैं, तो इट्स नेवर अ कॉपी। ये सारी चीज़ें ह्यूमन बींग्स के लिए तो हैं ही।
नाउ जब भी हम कॉन्स्टिट्यूशन और चीज़ें पढ़ते हैं तो हमें बहुत ही गर्व महसूस होता है। हमें लगता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कितना परफेक्ट है, कितना अच्छा है, और अगर उसमें कोई खामियां हैं तो हम उसको एडिट भी कर सकते हैं, अमेंड कर सकते हैं। हमारे ही कॉन्स्टिट्यूशन में ये सिस्टम दी गई है कि मैं और आप हर रोज़ उठकर हमारे देश और हमारी सोसाइटी और मेरे राज्य या फिर मेरे डिस्ट्रिक्ट या फिर मेरा गांव, टाउन, इन सारी चीज़ों की चिंता नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे कुछ ना कुछ, मैं एजुकेटर हूँ, आप सिविल सर्वेंट बनेंगे, कोई और आपके पेरेंट्स जो हैं वो बिजनेस कर रहे हैं, मेरे पेरेंट्स जो हैं वो शायद प्रोफेशन में हों, तो अलग अलग लोग अलग अलग अपनी अपनी जो स्किल्स हैं उसके ऊपर फोकस करेंगे। हम खुद के पैसे कमाएंगे और जो पैसे कमाएंगे उससे टैक्स पे करेंगे, टैक्स पे करेंगे तो पूरी एक सिस्टम होगी कि इन पैसों से पूरा देश चलेगा। हम सब कुछ ना कुछ इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से, और हम कुछ ऐसे लोगों को हमारा वोट देंगे ताकि वो लोग जो हैं वो हमारे बदले में हमारे देश को, हमारे राज्य को चलाएं। तो ऐसे लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो और ज़्यादा बढ़ जाती है। इनको हम नेता कहते हैं, हमारे लीडर कहते हैं, ये आगे चलते हैं, हम उनके पीछे चलते हैं। और यहाँ पर मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, चाहे बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे सीपीआई हो, चाहे टीएमसी हो, जो भी एक्स वाई जेड हमारे देश की पार्टीज़ हैं, मैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को के साथ नहीं ऐसे जुड़ा हुआ नहीं हूँ, राइट। अगर जुड़ा हुआ होता भी तो जब भी मैं एज ए टीचर आपके साथ बात करता तो मैं अपने बायसेस को कभी नहीं आने देता, अगर जुड़ा हुआ होता तो, बट I am not. यहाँ पर एग्जाम्पल जो है वो केरला का है कि ये जो लीडर्स होते हैं वो हमें रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। और केरला में 2015-16 का जब बजट उस टाइम के फाइनेंस मिनिस्टर के एम मनी प्रेजेंट कर रहे थे, तो उस टाइम पर वहाँ के कुछ छः ऐसे सीपीएम जो फिलहाल केरला की सरकार हैं उसके कुछ इम्पोर्टेंट जो एमएलएज हैं, उन्होंने पता है क्या किया, उन्होंने वेंडलिज्म किया। वेंडलिज्म यानी कि तोड़ फोड़ की। कहाँ पर? वहाँ की लेजिस्लेटिव असेंबली में, जो उस राज्य का पॉलिटिकल मंदिर है, ऐसी जगह पर उन्होंने तोड़ फोड़ की। एमएलएज ने, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज इस प्रकार का बिहेवियर करते हैं। और शर्म की बात यह है कि केरला के अभी जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं वी शिवनकुट्टी, उन्होंने ही यह तोड़फोड़ की शुरुआत की थी। उन्होंने स्पीकर का जो पोडियम है वहां पर अटैक करने की शुरुआत की, कंप्यूटर टर्मिनल को तोड़फोड़ दिया, चेयर और पब्लिक एड्रेस सिस्टम को तोड़फोड़ दिया, और उनके साथ पांच छह और एमएलएज भी थे।
क्या इस प्रकार के, जस्ट इमेजिन के एजुकेशन मिनिस्टर का बिहेवियर कैसा है, कैसा किसी भी एजुके किसी भी मिनिस्टर का या फिर किसी भी एमएलए का बिहेवियर इस प्रकार का नहीं होना चाहिए। और ऐसे व्यक्ति जो हैं वो, और मैं ऐसा इनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, ये वीडियोस अवेलेबल हैं यूट्यूब के ऊपर, हर जगह पर, न्यूज़ में, केरला के न्यूज़ में ये वीडियोस दिखाए जा रहे हैं। तो शर्म की बात है कि ऐसे लोग यहाँ तक पहुँच जाते हैं। और केरला के बारे में हम ये कहते हैं कि हमारे देश का सबसे एजुकेटेड स्टेट है, 99% पॉपुलेशन वहाँ पर एजुकेटेड है। किस प्रकार का एजुकेशन है कि हम ऐसे लोगों को वोट देकर जिता देते हैं। और ये सिर्फ केरला की बात नहीं है, पूरे देश में ये सिचुएशन चल रही है। जब तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का इम्प्लीमेंटेशन, आप कितनी भी खूबसूरत बातें सोच लिए, आप कितनी भी खूबसूरत बातें करें, अगर आप उन बातों के ऊपर एक्शन नहीं लेंगे, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा, तो कुछ नहीं होगा। Same thing goes with our constitution as well. और देखिए यहाँ पर सरकार जो है, केरला गवर्नमेंट, वो पहले हाई कोर्ट के पास गई, हाई कोर्ट ने कह दिया नो, तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट के पास गए, सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बता दिया है no, no in the sense के केरला गवर्नमेंट का कहना यह है कि आर्टिकल नाइन, 194 के तहत जो लेजिस्लेशन में होता है तो उस मीन्स मेंबर्स जो हैं उनको प्रोटेक्शन मिलता है, उनको एक प्रकार की इम्यूनिटी मिलती है। सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बता दिया कि ये जो प्रिविलेजेस और इम्यूनिटी की आप बात कर रहे हैं वो आप कोई खून खराबा करेंगे, आप तोड़-फोड़ करेंगे, इस प्रकार की चीज़ें करेंगे, उसके लिए नहीं है। 194 जो है आर्टिकल, उसमें आप पार्लियामेंट में अगर कोई स्पीच देंगे या फिर आप किसी भी चीज़ के ऊपर वोट करेंगे और फिर वो पता चलता है कि वो चीज़ कुछ गलत होती है, तो उस चीज़ में आपको इम्यूनिटी मिलेगी। आप सरेआम तोड़फोड़ करेंगे, ऐसा क्रिमिनल टाइप बिहेवियर करेंगे और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपको छोड़ दिया जाए, this is not acceptable. तो अच्छा किया सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बताई है और ये आर्टिकल भी आप एक बार पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर है, मैंने वैसे आपको समझा दिया है कि freedom of speech in the legislature and no member of the house shall be liable to any proceedings in any court in respect of anything said or any vote given. Anything said or any vote given, इसके ऊपर ही 194 या फिर एग्जेम्पशंस जो हैं वो यही हैं। फिर आप किसी को पार्लियामेंट के अंदर या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर किसी को आप आ, गोली मार दे तो दैट इज़ नॉट कि आपने वहाँ पर मारी थी तो आपको इम्यूनिटी मिलेगी, इट्स नॉट लाइक दैट. फिर है no child's play, this one is from Pioneer. Now you know कि थर्ड वेव के बारे में हमने इससे पहले जब बात की थी तो मैंने आपको बताया था कि थर्ड वेव में सबसे ज़्यादा प्रभावित जो है वो बच्चे हो सकते हैं, छोटे बच्चे। अब स्कूल्स जो हैं वो नियरली डेढ़ साल के बाद रीओपन हो रही हैं और थर्ड वेव का भी खतरा है, तो बच्चों को कोविड वैक्सीन देना जो है it should be our priority. इसके लिए हमें 204 मिलियन एक्स्ट्रा डोजेस की आवश्यकता होगी, तब जाकर हम 104 मिलियन बच्चों को वैक्सीनेट कर पाएंगे। सरकार का कहना यह है कि अगस्त से बच्चों को वैक्सीनेट करने की शुरुआत कर देगी, बट कहाँ से, क्योंकि भारत बायोटेक की जो कोवैक्सीन है उसके ट्रायल की शुरुआत तो हो चुकी है, उसका कंक्लूजन आएगा सितंबर में। दो से लेकर छः साल के एज ग्रुप के बच्चों को ये वैक्सीन देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, इसका ट्रायल चल रहा है। और दो साल से लेकर अठारह साल के जो बच्चे हैं, ये ट्रायल और सारी चीज़ें जो हैं, मीन्स वैक्सीन और ये सारी चीज़ें जनवरी फरवरी 2022 तक रेडी होगी। जाइडस कैडिला ने इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन के लिए अप्लाई किया है फॉर इट्स वैक्सीन, जो बारह साल और उससे ज़्यादा की उम्र के लिए है, लेकिन अप्लाई किया है, अभी ये ग्रीन सिग्नल इसको नहीं मिला है। एक ऑप्शन जो हमारे पास है वो ये है कि फाइज़र की जो एमआरएनए वैक्सीन है, जो बारह से लेकर पंद्रह साल की एज ग्रुप के बच्चों को यूरोपियन यूनियन में दी जाती है, तो इस दवाई को हम यहाँ पर ख़रीद सकते हैं या ला सकते हैं और इस दवाई को हम बच्चों को प्रोवाइड कर सकते हैं। मॉडर्ना और फाइज़र जो हैं उन्होंने छः महीनों के बच्चों तक की जो एक ट्रायल्स जो हैं वो अनाउंस की है और मॉडर्ना वैक्सीन जो है ऐसे बच्चों के लिए अगले साल यूएसए में अवेलेबल हो जाएगी, तो हमारे यहाँ पर थोड़ा और ज़्यादा वक्त जो है वो लग सकता है। तो ये थोड़ा चिंता का विषय है कि फ़िलहाल हमारे पास कोई ऐसी दवाई अवेलेबल नहीं है और सरकार स्कूल्स को रीओपन कर रही है और ये बता रही है कि अगस्त में सरकार जो है वो बच्चों को वैक्सीन देने की शुरुआत कर देगी, because but we don't have vaccine, we don't have any vaccine for kids जिसको हमने कम्प्लीटली ट्राई किया हो। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि कई लोगों का कहना यह है कि बच्चे इम्यून रहेंगे, ऐसा नहीं है। बच्चे जो हैं वो सुपर स्प्रेडर भी बन सकते हैं। सेकंड वेव में हमने देखा बीस हज़ार से भी ज़्यादा बच्चे जो हैं उनको ये कोविड हुआ था और सीवियर स्टेज भी बच्चों में हो सकता है, सीवियर कोविड भी बच्चों में हो सकता है। ऐसा नहीं है कि उनको कुछ इतना ज़्यादा नहीं होगा, एसिम्टोमेटिक रहेंगे, it's not like that, we cannot take it lightly. तो जितने भी स्कूल्स अब खुल रही हैं तो मेक श्योर करें कि सभी बच्चे मास्क पहने, hand washing, you know, sanitisers और ये चीज़ें उनको प्रोवाइड की जाए और सारी जगहों को, बेंचेस को, बाथरूम्स और हर जगह को, क्लासरूम्स और ये सारी चीज़ों को हर रोज़ सैनिटाइज़ किया जाए। So that's everything in today's discussion dear friends. ये है कुछ न्यूज़ आइटम्स, तो आप प्लीज़ पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद इस इन न्यूज़ आइटम्स को पढ़ लीजिएगा। कल जो मैंने प्रश्न पूछा था उसका आंसर है the Netherlands, as we know. हमने आज तो इसके बारे में बात भी कर ली है और बहुत ही कम लोग, शायद दस ग्यारह लोगों ने ही अपने आंसर्स भेजे हैं। तो जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, keep it up guys, write इट्स वेरी गुड कि आप हर रोज़ इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं, कुछ ऐसे व्यूअर्स हैं जो पार्टिसिपेट हर रोज़ करते हैं, आपकी कमेंट हर रोज़ होती है, बट मैं चाहता हूं कि आप ये क्वेश्चंस को भी यू नो इसमें भी पार्टिसिपेट करें, इसके बारे में भी सोचें, इट विल हेल्प यू। अगर आप एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन नहीं कर रहे देन एज वेल क्विज के तौर पर, जस्ट एज एन एंजॉयमेंट के तौर पर आप इसको ले सकते हैं, but do participate, right. I will be eagerly waiting for your answers. और मैंने कुछ आज एक्स्ट्रा प्रश्न भी पूछे हैं, तो सारी चीज़ों का रिसर्च आज करना है, राइट। एनीवे, चलो, see you tomorrow, enjoy your studies, God bless you all, जय हिंद।